मन कैसे काम करता है कैसे एक विचार हकीकत बन जाता है क्या आप जानना चाहते हैं गौतम बुद्ध ने कहा है जैसा आप सोचते हैं वैसे ही आप बन जाते हैं बुद्ध के द्वारा कही गई इस बात के पीछे की गहराई क्या है आज हम इस वीडियो में खुद से सही सवाल पूछ कर एक बहुत बड़े प्रस्न का उत्तर जानने वाले हैं तो जो बही अपने जीवन में वासना को लेकर या व्रत्ति को लेकर परिसान है या अपने मन को नहीं समझ पाते या ना चाहकर भी उनका मन उन्हें गुलाम बना कर रखता है या वो अपने मन के किसी भी सवाल को लेकर अगर परिसान है अपने विचारों को लेकर परिसान ह तो इस वीडियो के अंत तक पहुचते पहुचते आपके उन सवालों में सरलता आ जाएगी वो प्रस्ण है कि मन कैसे काम करता है पहला प्रस्ण ये है कि अभी हमारे भीतर क्या चल रहा है ध्यान से देखते हैं इस प्रस्ण को पूछने से पहले हमारे भीतर सैकड़ों विचार चल रहे थे लेकिन जैसे ही हमने ये प्रस्ण पूछा तो हमारे सभी अन्य विचार शांत हो गई इस्तिर हो गई जानते हो क्यों क्योंकि जागरुकता विचारों को इस्तिर कर देती है शांत कर देती है तो पहला समाधान जो हमें मिला है अपने पहले प्रस्ण से वो ये है कि जागरुकता के द्वारा हम अंचाहे विचारों को रोक सकते हैं जागरुकता के द्वारा या होश कह लीजिए इसके द्वारा ही हम अंचाहे विचारों को जिनको आप नहीं चाते उन विचारों को भी रोक सकते हैं अब दूसरा प्रस्न है के अंचाहे विचार जिने तुम पसंद नहीं करते वो आते कैसे हैं जिन भाईयों को वीडियो बोरिंग लग रही हो वो जा सकते हैं वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो जो दूसरा प्रस्ण था कि अंचाहे विचार हमारे मन में आते कैसे हैं तो इस प्रश्ण का उत्तर है कि हमारे मन के पांच द्वार हैं पांच धरवाजे हैं और ये पांचों द्वार खुले हुए हैं निरंतर खुले हुए हैं और इन पांचों द्वारों में हर समय पूरी तरह अंजान है रात को सपने में भी अश्लील विचार आते हैं जानते हैं क्यों क्योंकि हम अपनी आखों से बहुत ज्यादा अश्लीलता भरे चित्र देख चुके हैं हमारे मुख से हमेशा गाली ही निकलती है जानते हैं क्यों क्योंकि हम अपने कानों से बहुत सारे अब शब्द सुन चुके हैं आपको समझ आ रहा है ना मेरे भाईयो ये सारी पांचों इंद्रियां कही न कहीं एक दूसरे से संबंद रखती है कान से और आखों से जो सुनोगे वो मुझे निकलेगा आखों से जो देखोंगे वो मन में बनेगा कानों से जो सुनोगे वो आखों के सामने आएगा और वही मन में चित्र बनाएगा ये कहीं न कहीं एक दूसरे से जुड़े हुए है तो दूसरे प्रस्ण का उत्तर है कि अंचाहे विचार भी हमने चाह कर ही भरे है क्योंकि हमें उन में मज़ा आता है अब तीसरा प्रस्ण है कि मन बहुत ज्यादा असलीलता के कारण अशुर्द हो गया है रात को सोते समय भी अगर हम बढ़ बढ़ाने लगें तो मुझ से असलील सब्द ही निकलते हैं इस समस्या का समधान कैसे करें इस प्रस्ण का उत्तर है सबसे पहले अपने भीतर से दोशी भाव हटाओ के मैं बहुत पापी हूँ मैं बहुत बुरा हूँ मेरे भीतर हर समय असलीलता ही चलती रहती है इस दोशी भाव को अपने भीतर से हटा दो कामवासना से भरे विचार एकदम स्वभाविक हैं बिलकुल स्वभाविक हैं लेकिन इनकी अती जीवन को बरबाद कर सकती है। ये है कि आप इस काबिल बन जाएं कि और जो जीवन में सार्थक चीजे हैं उची से उची चीजे हैं आप उन्हें भी देख सकें। अभी कामवासना के चस्मे ने आपकी आँखों को पूरी तरह से धक रखा है। और ये बिलकुल गलत है। तीसरे प्रस्ण का उत्तर है कामवासना से जोड़ी सामगरी को देखना और सुनना या तो बंद कर दीजिए या उसे कम कर दीजिए। और वो चीजे देखिए और सुनिए जो आपकी बुद्धी का विकास करे। कामवासना के तीन कार्य हैं। पहला कार्य है स्रजन करना यानि जन संक्या को बढ़ाना। तूसरा कार्य है आपको छणिक सुख देना। और तीसरा कार्य ये है कि आपको सारिक और मानसिक रूप से कमजोर करना। चौथा प्रश्ण। मेरा मन कामवासना की ही तरफ क्यों जाता है जबकि मैं ये जानता हूं कि वह मुझे कमजोरी देगी। मन का बिलकुल ही सीधा सा नियम है। मन हमेशा वही जाता है जहां उसे आनंद और मजा नजर आता है। और इसमें कुछ भी बुरा भी नहीं है। पर यही मन जो आनंद का लालच देता है यही बाद में पच्तावे की आग भी देता है। मन को समझो। मन वहां तो अपने आप चला जाता है जहां इसे मजा नजर आता है और वहां पर अभ्यास से जाता है प्रैक्टिस से जाता है जहां आपको लगता है कि इस मन को जाना चाहिए वहाँ इसे बिल्कुल ऐसे समझो किसी उचे कार्य का अलग आनंद है और कामवासना का अलग आनंद उचे कार्य यानि आप किसी खेल को कह सकते हैं या आप किसी की मदद करने या इस समाज में जो गलत हो रहा है उसे सही करने के लिए उसका अलग आनंद है जो आपकी भी उस चीज की तरफ नहीं जाता, जो उचे से उचा है, अब इसे उस जगा कैसे ले जाएं, जहां कृष्ण है, जहां उचे से उचा साहित्य है, जहां उचे से उचा कर्म है, या जहां उचे से उचा आपका लक्षे है, इस प्रश्ण का उत्तर है अभ्यास के द्वारा, अ आपने निरंतर अभ्यास किया और आज आप दोड़ पाते हैं कितनी बार आपको चोट लगी कितनी बार आप गिरे लेकिन आपने निरंतर अभ्यास करना नहीं छोड़ा आपने निरंतर प्रयास करना नहीं छोड़ा ठीक इसी तरह चाहे आप जो भी करना चाहते हैं आपको उ उसी कार्ये से जुड़े विचार तुम्हारे भीतर चलते रहें और उसी कार्ये से जुड़ा हुआ कर्म करें जिसको आप करना चाहते हो जब आप एक विचार को लगातार अपने भीतर दोहराते रहते हो तो वह विचार वास्तविक्ता बनना सुरू हो जाता है लेकिन आप वास्तव में आपके लिए आविषक है। इसलिए लगातार अपने भितर उस विचार को दोराते रहिए जिसे आप वास्तव में बनना चाहते हैं। तो इस बात को लेकर बिलकुल दुखी नहों, कि आपका मन आपकी नहीं सुनता, आपके मन में असलीलता विचार चलती रहती है, आप इस तरी को मनुष्य नहीं देख पाते, आप अपने घर में भी असलील भड़े विचार लेकर हर कारे को करते हो, हर काम के बीच में, ये मन आपको लगातार असलीलता देता है, क्योंकि मन तो वहीं जाएगा, जहां उसके लिए मजा है, और उस मजे के पास जादा जाएगा, जो जल्दी से उसके लिए उपलब्द है, लेकिन अगर तुम चाहते हो, कि तुम्हारा मन वहाँ जाए, जहां तुम चाहते हो, तो तुम्हें उसी तरह निरंतर अभ्यास करना होगा, जिस तरह तुमने बचपन में, रेंगते रेंगते, हजारों बार गिरने के बाद भी, चलने और खड़ा होने की जिद नहीं छोड़ी, ठीक ऐसे ही, आज तुमने निरंतर सोशल मीडिया का लगातार अभ्यास करकर के करकर के, और इस समाज ने लगातार टीवी में, फॉन में, हर प्रोडेक्ट के एडविटाइजमेंट में, हर चीज में, निरंतर लगातार वासना को दे दे कर दे दे कर, जो स्वभाविक थी, उसे अस्वभाविक बना दिया, और उस निरंतर अभ्यास की वजह से, समाज की जीत हुई, और वो निरंतर अब आपके अंदर चल रही है, और वो सस्ता मजा है, इसलिए मन वहाँ जाएगा ही, यह स्वभाविक है, लेकिन वासना के विचार बिल्कु स्वभाविक हैं, और वो अस्वभाविक तब हैं, जब उनकी अती हो जाए, तो आप समझ गए होंगे, कि अब आपको क्या करना है, आपको निरंतर किस चीज में अपना कदम बढ़ाना है, जिस तरह बचपन में आपने एक भी दिन, नहीं छोड़ा खुद को खड़ा करने के लिए, आप गिरते रहे, तूटते रहे, फूटते रहे, लेकिन फिर भी आप लगातार चलना सीखे, रुके नहीं, ठीक ऐसे ही, जहां आप जाना चाहते हैं, वहां आपको निरंतर चलना होगा, और सिर्फ भारी रूप से, अपने लक्षे के पीछे नहीं दोड़ना, साथ के साथ, उस लक्षे से जुड़े विचार, निरंतर तुम्हारे मन में दोहराते रहने चाहिए, जिसे आप वास्ता में बनना चाहते हैं, लगातार उससे संबन्दित कर्म करते रहिए, जो आप बनना चाहते हैं, इस वीडियो से अगर आपके सवाल सुलजे हैं, तो कमेंट में बताएं, के पवन भाई, मैं समझ गया, मुझे निरंतर कहां अपने आपको लगाए रखना है, अगर लगे शेयर करने लायक, तो शेयर जरूर कीजिए, और जो भाई शेयर करते हैं, वो भी कमेंट में बताएं, अगली वीडियो में फ्रे मिलते हैं मेरे भाईयो, जै स्री क्रिश्ना,